तो 2014 में जब मैं कृषि राज्य मंत्री था, चूंकि वेस्टर्न यूपी गन्ने का क्षेत्र है, हमारे यहाँ क्रॉप के नाम पे गन्ना ही होता है, और उस समय बड़ा पूरा कह सकते हैं आप शुगर सेक्टर क्राइसिस में था। चीनी के रेट 22 रुपए किलो थे उस समय शायद, और उत्तर प्रदेश का करीब किसानों का पच्चीस हजार करोड़ रुपए बकाया था शुगर मिल के ऊपर। शुगर मिल की हालत इतनी खराब थी कि पेमेंट नहीं कर पा रहे थे, सरप्लस शुगर प्रोडक्शन थी, और पिछली सरकार की नीतियों की वजह से हम शुगर को, रॉ शुगर को इंपोर्ट करते थे। जीरो, कोई ड्यूटी नहीं थी। ब्राजील से रॉ शुगर यहां पे आती थी, प्रोसेस होती थी, कुछ यहीं रह जाती थी, कुछ बाहर जाती थी। तो उस समय मैंने सोचा क्या हो इस सेक्टर का, चूंकि मैं गन्ना किसान के क्षेत्र से आता हूं, खुद भी गन्ना किसान हूं, तो मेरे विचार आया कि भाई क्या हो इसका, क्या हल निकले इस बात का, क्योंकि ये हर दो तीन साल में क्राइसिस आता था गन्ना किसान के लिए और शुगर इंडस्ट्री के लिए। तो उस समय मेरे दिमाग में आया कि हम इथेनॉल की तरफ चलें। 2004-5 में, 2003 या 4 में वाजपेयी जी की सरकार में पहली बार इथेनॉल की फाइव परसेंट जो मिक्सिंग है वो पेट्रोल में अलाउ की थी 2003 और 4 में, और 2014 तक 3-4 से चलते हुए हम मात्र 2 या 2.5% मिक्सिंग पर पहुंचे थे 2014 में। तो मुझे किसी समझदार व्यक्ति ने कहा कि इथेनॉल की तरफ डाइवर्सिफिकेशन करेंगे तो बेहतर होगा। तो मैंने पता किया कि 10 साल में हम क्यों नहीं बढ़ पाए आगे। तो पता लगा कि जो देश में ऑयल कंपनीज है जितनी भी, चाहे वो रिफाइनरी हो, प्राइवेट सेक्टर हो या पीएसयूज हो, इनका इंटरेस्ट नहीं है इथेनॉल को खरीदने में। ये हर साल टेंडर फ्लोट करते हैं, जितने भी अपनी शुगर मिल्स हैं, डिस्टिलरी हैं, वो टेंडर डालती थी और अल्टीमेटली खरीदनी होती थी, पूरे साल इसी प्रक्रिया में चला जाता था। तो इथेनॉल बनाना जिन्होंने शुरू भी किया था उन्होंने बंद कर दिया। DharmandraPradhan जी उस समय पेट्रोलियम मिनिस्टर थे 2014 में। मैं उनके पास गया, मैंने कहा भाई साहब ये ये बात है, प्रॉब्लम ये है कि 5% तक का अलाउड है सरकार में, लेकिन 10 साल में हम 2% तक पहुंचे, मात्र 2% तक। और इसमें सबसे बड़ी बाधा है ऑयल कंपनी, जो टेंडर तो फ्लोट करती हैं लेकिन इथेनॉल नहीं खरीदती। और अगर इथेनॉल पे हम जाएंगे तो पहली बात तो शुगर सेक्टर का फायदा होगा, किसानों को अल्टीमेटली मिलेगा, और विदेश बाहर जो हम इंपोर्ट करते हैं पेट्रोल का इंपोर्ट कम होगा, तो देश को भी फायदा और किसान को भी फायदा। पहली बार मैंने देखा किसी को एक्शन लेते हुए। जल्दी मीटिंग हुई और मेरे याद है अच्छी तरह कि पहली बार इथेनॉल के रेट फिक्स किए गए, चौंतीस रुपए लीटर थे, शायद थर्टी फोर रुपए लीटर। ऑयल कंपनी को कहा गया आपको कोई मतलब नहीं है, टेंडर की आवश्यकता नहीं है, देश में जो भी इथेनॉल पैदा करेगा उसके रेट फिक्स कर दिए पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ने कि थर्टी फोर रुपए पर, पर लीटर के हिसाब से हम इथेनॉल लेंगे। शुरुआत हुई, फिर बायोफ्यूल पॉलिसी बनी।
मैं भी उसमें थोड़ा सा काम किया धर्मेंद्र भाई साहब के साथ, मैं, वे और गडकरी जी, और हमने एक टारगेट किया कि नहीं, इथेनॉल को और बढ़ावा देना है और शुगर के साथ साथ जितने भी गेहूं हो, चावल हो, मक्का हो, इन सब से भी हम इथेनॉल बना सकते हैं। पहले दिल्ली में कहते थे अफसर फूड सेफ्टी, फूड सिक्योरिटी की वजह से नहीं बनानी चाहिए, लेकिन किसान के लिए जरूरी था। 2018 में बायोफ्यूल पॉलिसी आई और आज हम 22 में, 2018 में बढ़ा के टारगेट पहले 10% किया गया, फिर शायद 19 या 20 में बीस, ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल की मिक्सिंग की गई। आज हम, हमने टारगेट दिया कि 20% को हम 2030 तक अचीव करेंगे। ये मेरा टारगेट नहीं था, ये पेट्रोलियम मिनिस्ट्री का टारगेट था DharmandraPradhan जी के नेतृत्व में। और आज 2030 का जो हमने टारगेट लिया था, आज हम 12% इथेनॉल की मिक्सिंग पर पहुंच चुके हैं, 2% से 12%, मतलब 8 साल में हमने 10% की जंप लगाई है। पहले 10 साल में 2% पर पहुंचे थे। और जो टारगेट 2030 का था हमारा, वो रिवाइज करके 2025 तक हम 20% इथेनॉल मिक्सिंग पर पहुंच जाएंगे 2025 तक।